हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? आशा है कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं ऊंचाई एवं दूरी से 22 नंबर प्रश्न को हल करेंगे। तो आइए देखते हैं हमारा प्रश्न क्या कहता है। एक उदग्र खंभे के ऊपर का भाग सफेद एवं निचला भाग काला है। जमीन पर 10 मीटर की दूरी पर स्थित एक बिंदु पर दोनों भाग 30 डिग्री का बराबर कोण बनाते हैं, तो सफेद भाग की लंबाई निकाले। ठीक है, यहाँ पर एक उदग्र खंभा है जिसका ऊपरी भाग जो है सो सफेद है और निचला भाग काला है। जमीन पर 10 मीटर की दूरी पर स्थित एक बिंदु पर दोनों भाग 30 डिग्री का बराबर कोण बनाते हैं, तो सफेद भाग की लंबाई निकाले, ऐसा कहा है। तो आइए सबसे पहले मैं क्या करता हूं, तो एक खंभा ले लेता हूं। ये है खंभा, मान लीजिए, ठीक, ये खंभा हो गया। और इससे 10 मीटर की दूरी पर एक बिंदु मैं ये ले लिया, ये जो है सो 10 मीटर है, जैसा कि प्रश्न में कहा है। ठीक है, और ये जो खंभा है इसका ऊपरी भाग सफेद और निचला भाग जो है काला है। तो देखिए यहाँ पे ए पॉइंट और यहाँ पे मैं बीच में एक बिंदु डाल देता हूँ, इसका नाम मैं बी दे देता हूँ, यहाँ पे सी दे देता हूँ। बीच में मैंने ये इसलिए डाला है कि ये 10 मीटर की दूरी पर कहता है कि दोनों बिंदु का जो ये ऊपर सफेद वाला भाग है और नीचे काला वाला भाग है, ये दोनों भाग का 30 डिग्री का बराबर कोण बनाते हैं, इसलिए मैंने इसको बीच में रखा है। अब यहां से देखिए इस बिंदु से इसको मिलाएंगे तो 30 डिग्री का बन रहा है, जैसा कि प्रश्न में कहा रहा है। और फिर इसी बिंदु से जब इसको मिलाया जाता है तो यह भी 30 डिग्री का बन रहा है, ऐसा प्रश्न में कह रहा है। ठीक है, तो ये ए बी सी, यहाँ मैं नाम ले लेता हूं डी। यहाँ ये जो है सो सफेद वाला भाग है, सफेद, और ये वाला भाग जो है सो काला। ठीक है, अब देखिए तो हमें सफेद भाग की लंबाई ज्ञात करना है। सफेद भाग क्या है, तो ए बी है, ये हमें ज्ञात करना है। ठीक है, और पता क्या है, डी सी हमें पता है कितना है, तो 10 मीटर दिया गया। ठीक है, आइए अब प्रश्न को हल करते हैं। सबसे पहले समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज।
बी सी डी में, बी सी डी में tan तीस डिग्री बराबर, अगर tan का रिलेशन पी बाई एच होता है तो बी सी बटा डी सी हो जाएगा, बी सी बटा डी सी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए tan तीस डिग्री बराबर होता है वन बाई रूट थ्री बराबर, इसमें से बी सी हमें नहीं पता है लेकिन डी सी हमें पता है दस मीटर, ठीक है। अगर मैं बाई क्रॉस करूं तो ये हो जाएगा रूट थ्री बी सी बराबर दस, तो बी सी बराबर हमारा हो जाएगा दस बटा रूट थ्री, ठीक है। इसको मैं एक मान लेता हूं। फिर समकोण त्रिभुज, अब ये पूरे बड़ा सा त्रिभुज मैं ले लेता हूं ए सी डी में, समकोण त्रिभुज ए सी डी में, ठीक है। tan कितना डिग्री होगा, जब मैं पूरे बड़ा त्रिभुज की बात करूं, ये तो 90 बन ही रहा है दोनों त्रिभुज में, है ना, ये बी सी डी का काम हो गया, और ए सी डी की बात करें तो ये पूरा कोण हो जाएगा, और यह पूरा जो कोण होगा वह कितना डिग्री होगा, तो आप कहेंगे कि सर ये 60 डिग्री हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 60 डिग्री, पूरा 60 डिग्री होगा, ठीक है। तो tan हमारा 60 डिग्री होगा, tan 60 डिग्री बराबर P बाई बी, तो P हमारा ए सी और B डी सी हो जाएगा, तो ए सी बटा डी सी, ठीक है। अब आगे देखिए यहाँ पर tan 60 डिग्री रूट थ्री के बराबर होता है, और ए सी, ये ए सी को मैं लिख सकता हूं A B plus B C, तो आप कहेंगे जी, तो मैं लिख देता हूं A B plus B C, ठीक है। और बटा में डी सी है तो डी सी का मान कितना है, 10 है, मैं 10 रख दिया। अब आगे देखिए रूट थ्री बराबर, इसमें हमें बी सी पता है कितना, 10 बटा रूट थ्री, तो मैं बी सी का वैल्यू इसमें रख दे सकता हूं। तो यहाँ पर ए बी प्लस दस बटा रूट थ्री बटा दस। अब मुझे क्या करना है, बाई क्रॉस, तो जब मैं बाई क्रॉस करूंगा तो हो जाएगा ए बी प्लस दस बटा रूट थ्री बराबर दस रूट थ्री, ठीक है। इस आगे देखिए ए बी बराबर होगा क्या, तो दस रूट थ्री माइनस उधर जाएगा तो दस बटा रूट थ्री हो जाएगा।
अब देखिए ए बी बराबर यहाँ पे भिन्न का घटाव करना होगा, तो इसके लिए सर्वप्रथम हमें लसा लेना होगा और लसा थ्री रूट थ्री होगा, इसके नीचे कुछ नहीं तो वन वन से भाग देंगे रूट थ्री में तो रूट थ्री बार कटेगा, तो रूट थ्री से दस रूट थ्री में गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। कितना होगा, तीस। वो कैसे, तो रूट थ्री से रूट थ्री में गुना करेंगे तो थ्री, और थ्री में दस से गुना कर देंगे तो कितना, दस या तीस हो जाएगा, माइनस रूट थ्री से रूट थ्री में भाग देंगे, एक बार कटेगा, एक से दस में गुना करेंगे तो दस हो जाएगा। अब देखिए आगे ए बी बराबर क्या होगा, तो तीस में से दस घटाएंगे तो बीस बटा रूट थ्री हो जाएगा। ठीक है, अब हमें करना यह है कि रूट थ्री का वैल्यू इसमें रख देना, तो बीस बटा वन पॉइंट सात तीन दो। ठीक है, अब क्या करेंगे तो दशमलव को हटा देंगे, तो दशमलव को हटाने के लिए क्या करना होगा, ऊपर में तीन शून्य और बैठा देना है, तो हो जाएगा बीस हजार बटा सत्रह सौ बत्तीस। यहाँ पे शून्य की संख्या चार है तो ये चार से हमारा कट जाएगा और ये दो अंक इसका लास्ट में कट रहा है तो ये भी हमारा चार से कट जाएगा। तो यहाँ पे जब इसको चार से काटेंगे तो चार पंचे बीस, तो इधर तीन शून्य बचेंगे यानी पांच हजार बटा इसको जब चार से काटेंगे तो चार चौका सोलह, चार तिया बारह, चार तिया बारह, यानी चार सौ तैतीस बार कट जाएगा, यानी पांच हजार बटा चार सौ तैतीस। अब चार सौ तैतीस से पांच हजार में भाग देंगे तो यह दशमलव में कटेगा, यानी ग्यारह दशमलव चौवन आएगा, लेकिन ये पंद्रह पचपन इसको लेंगे, ग्यारह दशमलव पचपन मीटर लगभग, है ना, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब ए बी यही निकल के आ गया, तो ए बी जो है सो हमारा कितना आया है, ये जो ए बी है ये ग्यारह दशमलव पचपन मीटर हुआ। अब ए बी है क्या, सफेद भाग, तो हमें सफेद भाग ही कहा है, तो हम लिख सकते हैं अतः सफेद भाग, सफेद भाग ए बी बराबर ग्यारह दशमलव पचपन मीटर, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद है कि इस प्रश्न का सॉल्यूशन आपको समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।